नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं अपना Policy number kaise देख सकते हैं online के madhyam से, और हम लोग देखने वाले हैं आपके गाड़ी का insurance active hai ya FIR nahin, और देख सकते हैं इसमें अपना Rc का status, ठीक है, इसमें आपका गाड़ी नंबर क्या है, ठीक है, policynumber क्या है, कब के डेट में आपका रजिस्ट्रेशन हुआ था और आपके insurance का लास्ट डेट कब था, इन सभी बातों को आज के इस वीडियो में आप लोग जान सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए आप मेरे इस वीडियो पर। अगर आप चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पर आ जाना है। गूगल पर आने के बाद आपको सर्च करना है, ठीक है, परिवहन, ठीक है, आप हिंदी या फिर इंग्लिश दोनों में आप सर्च कर सकते हो। परिवहन सर्च करने के बाद कुछ इस प्रकार से पेज आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपको कहीं जाना नहीं है, पहले ही ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। आप देख सकते हैं परिवहन सेवा लिखा हुआ है। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। वहाँ पर लिखा हुआ है टॉप पर, ठीक है, इंफॉर्मेशनल सर्विस, ठीक है। आपको दूसरा वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है, नो your vehicle details, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपका पेज आ जाएगा। सिटीजन लॉगिन, इसमें आपका मोबाइल नंबर, ठीक है, और आपका वेरिफिकेशन कोड जो वहाँ पर लिखा हुआ है उसी को डालना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। और हाँ, जैसे कि आपका अकाउंट नहीं बना है इसमें, तो आपको क्रिएट अकाउंट पर आपको एक बार आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको मोबाइल नंबर वहाँ पर आपको डालना है, ठीक है, आपका एक्टिव ईमेल आईडी डालना है, ठीक है। उसके बाद आपका वेरिफिकेशन कोड, आपको एक छोटा सा इमेज दिख रहा होगा, उसको डालना है। उसके बाद जनरेट ओटीपी करने के बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा और एक आपको पासवर्ड बना लेना है। फिर से आपको होम पेज पर आ जाना है। ऊपर में आपको मोबाइल नंबर डालना है, उसके बाद वेरिफिकेशन कोड डालना है, उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। फिर उसके बाद पासवर्ड डालने का एक ऑप्शन आएगा, पासवर्ड को डालना है। उसके बाद ओटीपी आएगा मोबाइल पर, उसको वेरीफाई आपको कर लेना है। उसके बाद ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर व्हीकल नंबर, ठीक है, आपके गाड़ी का नंबर वहाँ पर डालना है। उसके बाद एक कैप्चर कोड है, उसको डालना है। उसके बाद वाहन सर्च है, उसको डालना है। यहाँ पर सी जी फोर, ठीक है, जीरो फोर एम एस आपका कौन सा है उसको आप डालना है। जैसे कि मेरा सी जी जीरो फोर, ठीक है, एम एस इकसठ सैंतालीस। फिर वाहन सर्च करोगे तो खुलकर ये आ जाएगा। सभी को आपको देख लेना है क्या क्या आप देखना चाहते हो। कुछ इस प्रकार से मेरा वाला है।